आपके पास है IQA Z7S और आप इस phone की 3 button navigation की sending को करना चाते हैं तो मैं इस video में आज आपको बताऊँगा कैसे कर सकते हैं जैसे कि अभी आप देखो कि back button left hand side आपको देखने को मिलता है अगर आप right hand side को set करना चाते हैं तो कर सकते हैं या फिर आप इस phone में इन button को hide करके जैसे navigation को लगाना चाते हैं तो आप उनको भी set कर सकते हैं तो चली friends जानते हैं कैसे उनको हम set करेंगे आपको सबसे पहले phone की setting में चले जाना होगा या आने पर कुछ इस तरह से interface मिल जाता है यहां से आपको scroll down करके last में आ जाना होगा यहां पर आपको देखने हो मिलेगा आपका system इस system option पर आप click केजिए इसकी बाद आपको देखने मिलेगा system navigation यहां click करना है अगर आप direction को chain करना चाहते हो तो आपको वो option मिल जाएगा यहां पर आपको click करना है अब आपका back button right hand side आ जाता है अगर इसको भी आप hide करना चाहें बटनों को तो आप वो भी कर सकते हैं इसके लिए आपको जैसे navigation के लिए select करना होगा आपकी button आप hide हो जाएंगे और जैसे navigation लग जाते हैं यहां पे एक line भी आपको नजर आती है इसको भी चाहें तो आप hide कर सकते हैं जितनी आपको hide button बार पर पहले click करना होगा आपकी आप line भी hide हो जाएगी इसके लाबा इसको आप use करना चाहते हैं तो यहां click करेंगे back कर सकते हैं इस साइट से क्लिक करने पर भी आप इसका back का यूज कर सकते हैं, हूम बटन आपको कुछ इस तरह से काम करेगा, और recent apps को यूज करने के लिए इस तरह से क्लिक करना हुगा, आपके recent apps इस तरह से open हो जाएंगे, तो friends इस तरह से spawn की 3 बटन navigation के आप sending को कर सकते हैं,